वेतन बहाल करने को लेकर सिच्चकों ने उद्लादिकारी के खिलाफ दिया धरना परदसर उद्लादिकारी सगडी ने निरचट करने के बाद 11 सिच्चकों को किया था निलंबिक सिच्चकों ने बड़े आंदोरन करने की दी चताओनी पूरे जनपत में होगा हड़ताल आपको पता दे कि आजमगर जिले के सगडी तास्तिल छेतर के इसमित इंटर कालेज अरिमत रड़ के समख्ष करमचारी वेतन बहाल न होने को लेकर सो मुआर को कालेज परिसर में ही मा धापों का उत्विरन करने का अरोप लगाते हुए रोके गए गयारक करमचारी के वेतन को बहाल करने की मांग करते हुए जमकर नारेबाजी की और चेताओनी दीकी एदी एक सपता के अंदर करमचारी का वेतन बहाल नहीं किया गया था पूरे जनपत में चाग डाउन ताल करके उज्जला दिकारी का विरोध करेंगे वही पूरो में उज्जला दिकारी सगडी द्वारा निरिशन के दवरान अनुपस्तित पाए गए करमचारियों और सिचकों के वेतन रोकते हुए निलंबन का निर्देश दिया था एवां एक सप्ता के अंदर अस्पस्टिक विजवा दिया था पर प्रतानाचार द्वारा हमारा अस्पस्टिकर्ड काफी देर शिद्ये जाने के कारण वेतन रोक दिया गया इससते हम सब काफी अक्रोशित और खुद अगर पजानाचार की जाच करा दी जाये तो सारी इसती असपर्ष्ट हो जाएगी जबकि उस दिन कई अध्यापक ऐसे थे जो उपस्तित रहते हुए भी अध्यापक बना दिये गए जो चित नहीं है इस सम्मंद में दिला प्रांतिय मंत्री सेलेस्कवार राय ने कहा कि यदि एक सफ्ता के अंदर सिचकों के वेतन बहाल नहीं किया गया तो पूरे जनपद में चांग डाउन हर्ताल करके विरोध करेंगे वहीं पूर्व में समस्त अधिकारियों को हर्ताल के सुच्रा देते हैं वे सोमवार को सुबह सही सिचक विद्धाले परसर में नारेबादी और जमकर पदसन कर रहे हैं मैं नरेंदर सिंग प्रदेशी मंतरी उत्तर प्रदेश माध्यक ठीक संस अधिक सर आज अब लोग यह पर जोखी इस मिटमक पालेज में धरने पर क्या गपला है इसमिट इंटर कालेज इस त्यज्विक जो येषडीयम होते हैं वो पधेन आधाता होते हैं उनके द्वारा आउचक निरिछण किया गया और आउचक निरिछण में छै सिचकों और पांच परिचारकों को निलंबित किया गया जिसमें से अस्वनी कुमार, राजेस और आसिप अपनी अपनी कच्छाओं में पढ़ा रहे थे उनसे वारता लाब भी हुआ सेस जो थे कर्मचारी सिचक और कर्मचारी मेडिकल आउकास पर थे अकस्मात उनकी तवेद खराब हो गई उनके द्वारा अस्परश्टी करन मांगा गया प्रधानाचार्ज के थ्रूब और प्रधानाचाज ने असपराश्टी करन सिचकों से प्राप्त किया करमचारियों से, और उसे SPDम के प्रस्तुत नहीं किया और अपना असपराश्टी करन उन्होंने समझ से प्रस्तुत कर दिया जबकि SDM की रिपोर्ट में जो जाँ चाक्षा है जितने आरोफ है सब प्रधानाचार्ज के उपर परिलच्छित होते हैं और उन्हीं के उपर लागो होते हैं देवेंदराच चतुरुवेदी प्रधानाचार्ज का मैं अश्वनी कुमार उत्तर प्रधेश मादमी सिचक संग का प्रधेश का उपाध्याच हूँ और इसमें तिंटर काले अजमतगर में प्रवक्ता के पत्पर कार रहे थे हूँ कुछ दिन 29 अक्टूबर को इस विद्याले के आधाता एसडियम सगड़ी और चक निर्षड करने आये थे उसमें कई ऐसे हमारे साथी जो विद्याले में कार रहे थे सिछड कार में सलंगन थे अपने कच्छा में थे जैसे में खुद अश्वनिकुमार आसिप खान राजे जी सभी लोग इद्याले में थे इनके बावजूद भी एसडियम महोदे के द्वारा इनको अपसेंट दिखाकर इनका वेतन रोकने का आधिश करती कितने महीने तक आप लोग का वेतन अभी तो नौंबर से ही रुका हुआ है और नौंबर में हम लोग तब तक यसडियम साहब के आधेश का पालन करते रहें कि एसडियम साहब खुद कहेते कि इस लोगों कोई नुक्षान होने नहीं दिया जाएगा विद्याले सुनका सुंद्री करण हो जाएगा विद्याले चमक जाएगा साब सफाई हो जाएगी जो घास पूसे वो समाप्त हो जाएगा तो हम सभी अध्याकों का निलंबन जो यहां के एसडियम जो इस विद्याले कि अदाता है प्रबंदक का दाई तो है उन्होंने माधिनिक सिच्छा अधिनियम में जो वर्डित प्राविधान उसके विरुद्ध जा करके हमारे च्छा सिक्षकों और पांच परिचार्कों का निलंबन किया है जो निलंबन के लिए जो एक्ट में जो प्राविधान है कि कठोर डंड अगर हो तभी निलंबित किया जा सकता है लेकिन केवल हमारे सिच्छक अनुपस्तिती और असपस्तिकान का जवाब ना देने के आरोप में निलंबित किया है जबकि तीन सिच्छक विध्याले में उपस्तित थे कक्षाओं में पठन पाठन कर रहे थे SDM के इस अबयदानिक निलंबन के विरोध में इकाई साखा ने नेडे लिया है कि यहाँ धरने पर उसको जिले इकाई का समर्थन है अभी आज के पहले दिन यह धरना चला है अब इकाई ने निड़े लिया है कि ये धरना कल से जिला विद्याले निच्छक कारले पर चलेगा कल से हम लोग जिला विद्याले निच्छक कारले पर जो SDM के जो अबायदानिक करिते हैं आजे प्रबंदक उसके विरुद हम लोग गिला विद्याले निच्छा कारेले पर हम लोग धरना आउजित करेंगे कल से निजंतर और इस निलंबन को समाप्त कराएं